हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बारी फिर। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, गर्मियों का सीज़न आ गया है और अगर आप भी अपने लिए ढूंढ रहे हैं एक personal fan तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। इस वीडियो में मैंने बजाज के personal fan pygmy को अपने पास मंगवाया था, जो कि अब मेरे पास आ गया है अमेजोन से। कुछ इस तरीके के बॉक्स के अंदर आता है बजाज का ये pygmy का personal fan. और मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन एक बारी आपको बॉक्स के ऊपर बता देता हूँ, फिर सीधा हम प्रोडक्ट को अनबॉक्स करेंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे ये बताया गया कि चार घंटे का बैकअप आपको देता है रिचार्जेबल बैटरी के साथ। और personal fan है, इसके जो आपका डायमीटर दिया गया है 178 mm का डायमीटर इसका दिया गया है। इसके अलावा इसकी शेप के बारे में यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसके साथ साथ यहाँ पर इसकी बैटरी की इन्फॉर्मेशन दी गई है और साथ ही साथ आपको चार घंटे का बैकअप मिल जाता है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये जानने वाली है कि जब भी हम किसी पोर्टेबल फ़ैन को लेते हैं तो क्या वो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करता है जब हम उसको यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये भी बताया गया है कि यहाँ पे इसका ऑपरेशन जो है बहुत साइलेंट है, यानी कि आपको किसी भी तरीके की कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती है। लाइट का आउटपुट दिया गया, आरपीएम की इन्फॉर्मेशन भी दी गई है, 2100 आरपीएम आपको हाई स्पीड इसमें मिल जाती है, जिससे कि आपको ईजिली काफ़ी जल्दी ही कंफर्ट मिल जाता है जैसे ही आप इसको ऑन करते हैं। इसके साथ साथ ये एनर्जी सेवर भी है, सिर्फ सात वॉट की जो एनर्जी है इसको ये कंज्यूम करता है। इसमें ये बताया गया है इसमें वन ईयर की वारंटी मिल जाती है, यानी कि आपका जो प्रोडक्ट होता है वन ईयर तक कवरेज में रहता है। कोई भी अगर इसमें प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पे आपको फ्री होम सर्विस की भी फैसिलिटी दी जाती है। इस तरफ भी यहाँ पे आपको वोल्टेज और वोल्टेज वगैरह की इन्फॉर्मेशन दी गई है, जो कि आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। नीचे की तरफ यहाँ पर इसकी प्राइस की इन्फॉर्मेशन दी गई है, जो इसका एमआरपी यहाँ पे बताया गया है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड बताया गया है, लेकिन मैंने इसको अमेजोन से ऑर्डर किया है तो अमेजोन से ये मुझे वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बजाज की ब्रांडिंग मिल जाती है हर जगह। तो बजाज अपने आप में एक बहुत क्रेडिबल ब्रांड है, बहुत सारे अप्लायंसेस भी बनाता है, पूरी लिस्ट भी इन्होंने अप्लायंसेस की दिखाई है। अब नीचे की तरफ चलते हैं, एक बारी प्रोडक्ट को ओपन कर लेता हूँ और अंदर से दिखाता हूँ कि क्या क्या आपको इनबॉक्स आइटम मिलते हैं। तो अभी मैंने फ़ैन को बॉक्स से बाहर निकाल लिया है और ये सारी की सारी इनबॉक्स आइटम्स हमें बॉक्स के अंदर मिलती हैं। तो सबसे पहले आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाती है माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल। इसकी मदद से आप अपने इस फ़ैन को चार्ज कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको मिल जाता है ये वारंटी कार्ड। इस वारंटी कार्ड की मदद से आप इसको इसकी वारंटी को रजिस्टर करा सकते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ आपको मिल जाता है इंस्ट्रक्शन मैनुअल। इस इंस्ट्रक्शन मैनुअल में आपको सारी चीज़ें पता चल जाती है कि किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इन सबको मैं एक बारी साइड रख देता हूँ और सबसे पहले फ़ैन की तरफ चलते हैं। तो फ़ैन आपको मिलता है कुछ इस तरीके का। सबसे पहली बात, जब भी आप फ़ैन को बॉक्स से बाहर निकालेंगे तो आपको एक चीज़ ज़रूर फील होगी कि देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, बहुत ज़्यादा एलिगेंट लगता है और बहुत ही स्टर्डी लगता है। स्टर्डी मीन्स कि काफ़ी अच्छी, अगर आप इसको उठाएंगे हाथ में तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी भी आपको मिल जाती है। सामने की तरफ आपको बजाज की जो है वो ब्रांडिंग मिल जाती है। इसकी फिट एंड फिनिश की अगर मैं बात करूं तो अगर मैं आपको साइड कॉर्नरिंग भी दिखाऊं तो आपको कहीं से भी ऐसा नहीं लगेगा कि इसकी फिट एंड फिनिश में कहीं से भी कोई कमी रखी गई है। आप देखेंगे कि इसके जो एजिस है, अगर नीचे की तरफ जो इसके जॉइंट्स हैं, जो इसके साइड्स के एजिस हैं, अगर आप उसको भी देखेंगे तो इसको इस तरीके से बनाया गया है कि कहीं से भी आपको ये फील नहीं होगा कि इतने कम प्राइस के अंदर आपको इतना अच्छा personal fan मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखेंगे इसको ग्रैब करने के लिए यहाँ ऊपर की तरफ ये हैंडल दिया गया है, यानी कि जब भी आप इसको एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना चाहते हैं तो इजीली आप इसको उठाकर एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकते हैं। तो एक बारी प्रोडक्ट को उठा के भी आपको दिखा देता हूँ। तो वेट की अगर मैं बात करूँ तो वेट भी मुझे इस प्रोडक्ट का बहुत ज़्यादा नहीं लगा। हालांकि मैंने इसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल में इसके वेट की इन्फॉर्मेशन को देखने की कोशिश करी, तो मुझे कहीं पे दिखा नहीं कि इसका वेट कितना है। बट अगर आप किसी छोटे बच्चे को भी बोलेंगे कि इसको उठाकर एक जगह से दूसरी जगह पर रख दे तो वो इसको आसानी से कर लेगा। अगर पीछे की तरफ से भी इसके डिज़ाइन की बात करूँ तो उसमें जो नेट दिया गया है वो बहुत सोच समझ के बनाया गया है। उसमें इतना कम गैप रखा गया है कि अगर कोई छोटा बच्चा भी आपके घर में आसपास होता है तो उसकी उंगली भी इसके अंदर आसानी से ना जा पाए। इस तरफ भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे नेट के बीच का जो गैप है बहुत कम रखा गया है और डिज़ाइनिंग वाइज बहुत ही अच्छा लगता है। नीचे की तरफ ये सारे के सारे बटन दिए गए हैं। इन बटन्स का क्या यूज़ होता है वो मैं आपको अभी बताऊंगा। इससे पहले कि मैं सारे के सारे जो बटन्स हैं उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दूँ, नीचे की तरफ से अगर आपको उसका बेस दिखाऊं तो यहाँ पे भी आप देखेंगे छोटी से छोटी चीज़ का भी ध्यान रखा गया है। इस तरफ नीचे रबड़ की ग्रिप दी गई है ताकि जब भी आप इसको किसी जगह पर प्लेस करें तो उस केस में ईजिली अपनी जगह पर टिका रहे। अब एक बारी इसके जो ये बटन्स हैं, जो मेन इंपॉर्टेंट बटन्स हैं, उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक लाइट का जो है बटन बना हुआ है। इस फ़ैन की मुझे सबसे अच्छी बात लगी कि इसमें आपको एक ये इंडिविजुअल एलईडी लाइट भी मिल जाती है। यानी कि अगर आप कभी रात में आपके घर में लाइट चली गई है या अंधेरा हो गया तो उस केस में आप उसको एज अ टॉर्च भी for a time being use कर सकते हैं। तो आपको कैसे इसको यूज़ करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पास लाके ये वाला जो बटन है आपको इसको प्रेस करना है। तो जैसे ही मैं इस बटन को मैं प्रेस करूँगा आप देखेंगे यहाँ पे ये लाइट ऑन हो जाती है। इसके भी आपको दो लेवल मिलते हैं। आप देखेंगे फर्स्ट लेवल में इतनी लाइट होती है, सेकंड लेवल में इतनी लाइट होती है। तो यानी कि जब भी आप फर्स्ट लेवल को प्रेस करेंगे काफ़ी तेज लाइट रहेगी। अगर आपको थोड़ी कम लाइट चाहिए तो एक बारी दोबारा इसको आप प्रेस कर लीजिए, और अगर आपको इसको ऑफ करना है तो एक बारी तीसरी बार इसको प्रेस कर लीजिए तो ये लाइट ऑफ हो जाती है। इस लाइट के बटन के बाद आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है वो आपको ये इंडिकेटर दिख रहा है चार्जिंग का। तो जब आप इसको चार्जिंग पे लगाते हैं तो इसमें जो चार्जिंग की लाइट होती है वो ऑन हो जाती है। तो जैसे ही ये फुल चार्ज हो जाता है उस केस में लाइट ग्रीन हो जाती है। जब ये चार्ज हो रहा होता है तो इसकी लाइट जो होती है वो ऑरेंज होती है। इस तरफ अगर आप देखेंगे यहाँ पे फ़ैन का ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो यानी कि फ़ैन की जो स्पीड है उसको यहाँ पे आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो किस तरीके से ये वर्क करता है यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है। आप देखेंगे जैसे ही मैं इस फ़ैन को ऑन करूँगा, इस तरफ से अगर मैं एक बार आपको ऑन करके दिखाऊँ तो आप देखेंगे यहाँ पे ब्लू कलर की एक लाइट होती है ग्लो। इसका मतलब जो फ़ैन है वो अपनी फर्स्ट लेवल स्पीड पर चल रहा है। सेकंड लेवल स्पीड की अगर मैं बात करूँ तो आप देखेंगे इसकी स्पीड जो है वो बढ़ गई है और यहाँ पे ये ग्रीन हो गई है, यहाँ पे जो लाइट है नीचे इंडिकेटर। इसके बाद अगर थर्ड लेवल पे मुझे इसको फुल स्पीड पे चलाना है तो आप देखेंगे यहाँ पे लाइट जो है वो यहाँ पे ब्लू हो गई है। तो अब मुझे ये नहीं पता कि फ़ोन पर आपको ये कितना दिख पा रहा है, लेकिन हर एक फ़ैन स्पीड के लिए आपको एक डेडिकेटेड जो है लाइट दी गई है, जिससे कि आपको ईजिली पता चल जाए कि फ़ैन करंटली किस मोड पर है। अब एक बार इस फ़ैन को मैं हर एक स्पीड पर ऑन भी करके आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो शोर होता है, जो इससे आवाज़ होती है जब ये फ़ैन ऑपरेट करता है तो वो कितनी होती है, जिससे कि अगर आप इसको रात को कभी यूज़ करते हैं, किसी क्वाइट प्लेस पर यूज़ करते हैं, तो उस केस में ये कितना ज़्यादा आवाज़ करता है, क्या उससे कोई डिस्टर्बेंस होती है या नहीं होती है, उसका एक बारी मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। थोड़ा इस फ़ैन को मैं अपने कैमरे के पास ले आता हूँ। अब मैं इसको एक बारी ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो अभी ये फर्स्ट लेवल पर है और आप देख सकते हैं कि कितनी ये आवाज़ कर रहा है। अब एक बारी मैं इसका लेवल को चेंज कर देता हूँ, सेकंड लेवल पर इसको ले जाता हूँ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब ये कितनी आवाज़ कर रहा है। थर्ड लेवल जो इसका टॉप लेवल है, टॉप फैन स्पीड लेवल है, उस पर देखते हैं कितनी आवाज़ करता है। तो इससे आपको एक आइडिया लग गया होगा कि जब आप इसको टॉप फैन स्पीड लेवल पर चलाते हैं तो कितनी आवाज़ ये करता है। अब इस फ़ैन की जो स्पीड है उससे हवा का जो थ्रो होता है उसको एक बारी चेक कर लेते हैं। एक बारी मैं इस फ़ैन को एक जगह पर प्लेस कर लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं कि कितनी ज़्यादा हवा ये थ्रो करता है, कितनी दूरी तक इस ये कवरेज आपको देता है। अभी आपको इसकी चार्जिंग दिखाने के लिए मैंने इसके साथ जो चार्जिंग केबल मिली है उसको इसके साथ कनेक्ट कर दिया। आप देखेंगे जैसे ही मैंने इसको इसके साथ कनेक्ट किया, नीचे की तरफ आपको एक इंडिकेटर ग्लो होता हुआ दिख जाता है। अभी ये रेड है, I am not sure कि आपको कैमरे में कितना दिख पा रहा है, बट ये रेड है। जब तक ये चार्ज होता रहेगा ये रेड रहेगा, जैसे ही ये चार्ज हो जाएगा उस केस में ये ग्रीन हो जाता है। तो पीछे की तरफ से दिखा देता हूँ कहाँ से आप इसको चार्जिंग पे लगा सकते हैं। तो यहाँ नीचे की तरफ आपको ये चार्जिंग पोर्ट मिलता है। एक बार हटा के भी आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको मिलता है ये चार्जिंग पोर्ट। एक बार इस फैन के जो टेक्निकल डेटा है उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे बैटरी, जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि आपको twenty four hundred M H की बैटरी यहाँ पे मिल जाती है। लाइट का सोर्स अगर मैं आपको बताऊँ तो आपको सिक्स पीस की इसके अंदर एलईडी मिलती है। यहाँ पे जो एलईडीज होती हैं वो सिक्स पीस की एलईडी आपको इसके अंदर मिल जाती है। चार्जिंग टाइम की अगर हम बात करें तो चार से छः घंटे के अंदर ये फुल चार्ज होता है। और इसके अलावा ड्यूरेशन की बात करूँ कि कितना बैकअप आपको इसके अंदर मिल जाता है, तो यहाँ पे ये बताया गया है इसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल में कि आपको दो घंटे का बैकअप मिलता है अगर आप इसको फुल चार्ज होने के बाद हाई स्पीड पर चलाते हैं। आपको तीन घंटे का बैकअप मिलता है जब आपको इसको मीडियम स्पीड में चलाते हैं, और आपको चार घंटे का बैकअप मिलता है जब आपको इसको लो स्पीड पर चलाते हैं। मैंने इस फ़ैन को अपने बेड के ऊपर प्लेस कर दिया है और करीबन इस कैमरे से लेके फ़ैन की दूरी जो है डेढ़ फीट के आसपास है। अब एक बारी मैं इस फ़ैन के सबसे लोएस्ट फ़ैन स्पीड वाले मोड को ऑन करता हूँ और देखते हैं, मेरे पास एक ये कागज़ है, देखते हैं कि कितनी ज़्यादा हवा का थ्रो करता है, क्या इस कागज़ पे हमें हवा का कोई मूवमेंट जो होता है वो फील होता है कि नहीं। तो एक बारी मैं इसको ऑन करता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो अभी मैंने इसको इसकी मिनिमम फ़ैन स्पीड जो है उस पर ऑन कर दिया है और यहाँ पे मैं कैमरे के सामने इसको प्लेस करता हूँ तो आप देखेंगे कि हवा का थ्रो कितना ज़्यादा है कि इतनी दूरी होने के बावजूद भी ये बहुत अच्छे तरीके से इस पूरे कागज़ पर हवा को थ्रो कर रहा है। तो आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पे कितनी ज़्यादा हवा इस कागज़ पर थ्रो कर रहा है। हालांकि अभी जो डिस्टेंस है वो करीबन डेढ़ फीट के आसपास है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर हवा का जो थ्रो है बहुत ही अच्छा आपको मिल जाता है। एक बारी मैं इसकी स्पीड को नेक्स्ट लेवल पर और बढ़ाता हूँ और देखते हैं कि हवा के थ्रो में कितना चेंज आता है। तो अभी आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी स्पीड को सेकेंड लेवल पर कर दिया है और नीचे की तरफ अगर आपको मैं दिखाऊँ तो वहाँ पर इंडिकेटर भी चेंज हो गया है। और अब आप देखिए कि कागज़ कितनी तेज़ी से यहाँ पर उड़ रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हवा का थ्रो कितना ज़्यादा पावरफुल आपको मिल जाता है। अगर आप इसको अपने फेस से थोड़ा दूर भी रखते हैं तो भी आपको काफ़ी अच्छी हवा जो होगी पूरी फील होगी अपने फेस पर। अब एक बार इसको फुल स्पीड पर मैं कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको फुल स्पीड पर कर दिया और फुल स्पीड पर तो आप देख सकते हैं कि कागज़ जो है वो किस तरीके से उड़ रहा है, किस तरीके से फड़फड़ा रहा है। तो उस केस में आप देख सकते हैं कि हवा कितनी अच्छी आपको इसमें मिल जाती है। सबसे अच्छी बात मुझे इस फ़ैन की ये लगी कि अगर आप इसको रोटेट भी करना चाहते हैं थोड़ा बहुत तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप इसको किस कितने एंगल तक रोटेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ इस तरीके से इतने एंगल पर आप इसको रोटेट कर पाएंगे और नीचे की तरफ से भी अगर आप देखेंगे तो आप उसको कुछ इस तरीके से इतने एंगल तक रोटेट कर पाएंगे। पूरा का पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट तो आपको ये नहीं मिलता है, बट हाँ बहुत अच्छी कवरेज आपको मिल जाती है अगर रोटेशन वाइज भी अगर आप देखेंगे। हालांकि लेफ्ट और राइट साइड पे अगर आप इसको रोटेट करना चाहें तो वहाँ पर आप इसको रोटेट नहीं कर सकते, जैसा कि बहुत सारे pygmy फैंस में आपने देखा होगा।
कि लेफ्ट और राइट साइड पर भी वो रोटेट हो जाते हैं, यानी कि वो पूरा 360 डिग्री हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रोटेट हो जाते हैं। हालांकि ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पूरा 360 डिग्री पर रोटेट नहीं होता है, तो सिर्फ आप इसको वर्टिकली कुछ इस तरीके से इतना रोटेट कर सकते हैं, नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू इस फ़ैन का। अगर आपके मन में इस फ़ैन को लेकर कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर जाकर हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हम आपके लिए लेके आते रहें।